हेलो फ्रेंज इस न्यूज में हम डिसकस करेंगे कि 1st January 2021 से आपको GST8 के अंत्रिगत Input as Credit GST8 2B के बेस पर क्लेम करना है या फिर GST8 2A के बेसिस पर या फिर Books of Account के क्लेम करना है फ्रेंज GST8 के अंत्रिगत Rule 60 substitute किया गया है 1st January 2021 से जिसमे के बताया गया है कि Register Taxpayer को Input as Credit Automatically Provide किया जाएगा GST8 2B में हर महीने यानि कि जैसे ही Supplier GST8 1 फाइल कर देगा तो उसके बाद यह उसे दिखाए देगा या फिर यदिर Supplier के दवारा पहले 2 महीने के लिए Inwise Furnishing Facility के दवारा Inwise से अप्लोड की गई है तो उसके बेस पे GST8 2B में Input as Credit दिखाए देगा और तीसरे महीने में जैसे ही Taxpayer के दवारा GST8 1 फाइल कर दी जाएगी तो उसके बाद GST8 2B में यह अप्डेशन आ जाएगी फ्रेंज यह GST8 2B हर महीने अवेलेवल कराए जाएगा रजिस्टर वक्ति को जैसे ही GST8 1 को फाइल करने की ड्यू डेट खतम हो जाती है या फिर Inwise Furnishing Facility को फाइल करने की ड्यू डेट खतम हो जाती है फ्रेंज आप GST8 2B को GST Portal पर देख सकते हैं लोग इन करके सबसी टाइम में रिटर्न में जाके रिटर्न डैश्बोर्ट पर जैसे ही फ्रेंज आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद आप यहाँ पर Financial Year और Return Filing Period चूज करेंगे तो अब GST8 2B को यहाँ पर View कर सकते हैं या फिर Download कर सकते हैं फ्रेंज आप इसे Download कर सकते हैं JSON फाइल में या फिर Excel फाइल में फ्रेंज आप इसे View भी कर सकते हैं GST8 2B में आपको पता लगेगा कि कितना Input Asking Edit आपको Available है और कितना Available नहीं है यहाँ पर आप Advisory देख सकते हैं कि किस Date तक का Input Asking Edit यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है फ्रेंज यदि Normal Text Pair है और Monthly Return File कर रहा है GST8 1 तो पिछले महिने की 12 तरीक से लेके इस महिने की 11 तरीक तक का ITC आएगा और यदि Quarterly Return File कर रहा है तो पिछले महिने की 14 तरीक से लेके इस महिने की 13 तरीक तक का Input Asking Edit GST8 2B में आपको दिखाई देगा चोकि आप Download भी कर सकते हैं फ्रेंज कि GST8 2B के Base पे आपको Input Asking Edit क्लेम करना है आंसर है नहीं फ्रेंज आपको GST8 2B में जो Input Asking Edit आ रहा है उसे reconcile करना है अपनी Books of Account के साथ है और यह ensure करना है कि को Input Asking Edit आपने दो बार ना ले लिया हो या फिर जो Input Asking Credit GST8 और Rule के Coding आपको Reverse करना है वो आप Reverse कर दें GST8 3B में और Reverse Charge बेसिट पे टेक्स पे करना है तो आप Pay कर दें फ्रेंज के GST8 2B में जो Input Asking Edit आ रहा है वो टेक्स पे पूरा अवेल कर सकता है आंसर है नहीं फ्रेंज क्योंकि कुछ ऐसे भी Case हो सकते हैं जहां पे के System के दवारा Input Asking Edit को Reverse ना किया गया हो GST8 2B में यानि कि Not Eligible के Column में ना दिखाया गया हो इसलिए Taxpayer को अपने आप Self-Access करना है ऐसा Input Asking Edit और GST8 3B फाइल करते हुए उसे Reverse करना है फ्रेंज GST8 2B में ऐसा Consign Input Asking Edit है जो कि No की Category में आ रहा है यानि कि Not Available है फ्रेंज GST8 2B में नीचे दिए गया आइट C9 की CASE में आ रहा है Not Available यानि कि यदि कोई Goods या Service ली गई है जिस पे के Recipient Input Asking Edit लेने के लिए Eligible नहीं है जैसे कि Food and Beverages तो वो 9 की Column में आ रहा है या फिर Supplier का और Place of Supply एक ही State में है और Recipient दूसरी State में है तो उस CASE में भी उस Invoice का Input Asking Not Available में आ रहा है इसके लाब अभी कोई और Case हो सकता है फ्रेंज जैसे कि Supplier ना Invoice इसू कर दी है लेकिन अभी तक Goods या Service रसीव नहीं की है तो वो ITC आपको नहीं मिलेगा इसलिए वो आपको Manually Self Assess करना है और Reverse करना है इसके लाब फ्रेंज आपको GST Rule में Rule 36 सब Rule 4 को भी Refer करना है जिसमें के बताया गया है कि अधि Supplier के द्वारा Invices या Debby Note अप्लोड नहीं किये गई है तो उस CASE में आप 5% Extra Input Asking Credit क्लेम कर सकते हैं यानि कि जो आपका Eligible Credit Available है उसका 5% और क्लेम कर सकते हैं यानि कि जो GSTR 1 या Invice Furnishing Facility के द्वारा Supplier ना Invices अप्लोड की हैं उसका 5% और क्लेम किया जा सकता है इस परकार फ्रेंज यहाँ पे में मेंशन नहीं किया गया कि GSTR 2 भी में जो आपका ITC आ रहा है उसका 5% आपको क्लेम करना है तो फ्रेंज इस परकार GSTR 2A में जो आपका Input As Credit आ रहा है उसका 5% एक्स्ट्रा Amount आप और क्लेम कर सकते हैं फ्रेंज रूल 60 जो कि 1st January 2021 से सब्सिट्यूट किया गया है उसे बताया गया है कि जैसे ही Supplier GSTR 1 फाइल कर देगा या Invice Furnishing Facility के द्वारा Invice Upload कर देगा तो उसके Base पे GSTR 2A में recipient को Input As Credit दिखाई देगा तो फ्रेंज इस परकार GSTR 2A में आपका Eligible ID से आ रहा है उसका 5% एक्स्ट्रा आप और क्लेम कर सकते हैं यदि Supplier के द्वारा Invice Upload नहीं की गई है इसके लबब फ्रेंज आपको Rule 86B को भी ध्यार में रखना है जो कि 1st January 2021 से इंसर्ट किया गया है जो कि यह कहता है कि अधि किसी Taxpayer की Taxable Value Supply की Exempt Supply और Zero Literal Supply को छोड़ कर महीने में 50 लाख रुपे से जादा हो जाती है तो वो अपने electronic credit ledger से सिर्फ 99% amount ही ITC का यूज कर सकता है यानि कि उसे at least 1% amount cash ledger से pay करना है लेकिन यह restriction apply नहीं होती है यदि proprietor करता, managing director या फिर कोई भी partner whole time director के दोवारा 1,00,000 पे से जादा का income tax pay किया गया है last two financial year में जिसके लिए कि income tax return फाइल करने की last date खत्म हो चुकी है या फिर व्यक्ति के दोवारा GST Act के section 54, section 3, close 1 & 2 के अंत्रिगत 1,00,000 पे से जादा का refund claim किया गया है या फिर current financial year में जिस महीने वो return file कर रहा है उस महीने तक उसने already अपने electronic cash ledger से 1% से जादा का अपना output tax पे किया है या फिर व्यक्ति registered व्यक्ति है government department, public sector undertaking, local authority, statutory body friends इस परकार आपको input as cadre claim करते हुए books of account को भी देखना है GST Act 2a को भी देखना है GST Act 2b को भी देखना है और GST Act और rule भी देखने है friends इसके लाग आपको rule 86a को भी refer करना है जहां पर के GST officer electronic credit ledger से ITC को avail करने में restriction लगा सकता है यानि कि ITC ब्लो कर सकता है यानि कि यदि ITC ऐसे व्यक्ति से लिया गया है जो के non existence है या फिर बिना good year service को receive किये हुए कोई व्यक्ति input as credit avail करता है तो उसका ITC ब्लो किया जा सकता है या फिर जो व्यक्ति ITC avail कर रहा है वो non existence है या फिर अपने place और business से जहां के लिए उसने GST के registration ली है वहां से business नहीं conduct कर रहा है तो उसका ITC ब्लो किया जा सकता है या फिर वह बिना किसी tax invoice से debit note के ITC ले रहा है तो उसका ITC लेना ब्लो किया जा सकता है के लिए यानि के यदि कोई व्यक्ति GST at के section 16 को violate करते हुए input as credit को claim करता है या फिर GST rule को violate करता हुए तो उसकी registration cancel की जा सकती है या फिर rule 86B को violate करता है यानि के उसकी taxable value की supply 40 lakh रुपे से जादा है और वो 99% से जादा का input as credit avail करता है अपने electronic credit ledger से तो भी उसकी registration cancel की जा सकती है फ्रेंज उमीद करते हैं आपके लिए यह news useful रही होगी कि पहलाई कीजिए और अधिक से अधिक share कीजिए ताकि सब भी लोगों तक के जानकारी पहुँच पाए और वो GST at के अंतरगत compliance कर पाएं आप हमें telegram app csf basing taxil पर join कर सकते हैं थाके आप GST और income desk के regular update अपने mobile पर ही प्राप्त कर सकें